हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं बनाने वाली हूँ mango की बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस वाली ice cream, और इसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनती है, बहुत ही फ्लफ़ी बनती है। और इस ice cream को बनाने के लिए हमने जो INGREDIENTS लिया है वो है दो चम्मच Cornflour. इससे हमारी ice cream का बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है। और इसमें हम आधा कप नॉर्मल टेम्परेचर का दूध डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। और ये हमारी ice cream को अच्छा बाइंडिंग और अच्छी थिकनेस देने के लिए काम में आएगा। तो फ्रेंड्स, अब मैंने एक पैन में ले लिया है आधा लीटर फुल क्रीम दूध, और दूध हमेशा फुल क्रीम ही लीजिएगा, नहीं तो ice cream में बर्फ़ जम जाती है, आइस क्रिस्टल जम जाती है और वो सॉफ्ट नहीं बनेगी। तो बस फुल क्रीम दूध को उबाल आए बाद अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी मैंने यहाँ पे एक तिहाई कप लिया है। तो डिपेंड करता है, अगर aam ज़्यादा मीठा हो तो चीनी आप थोड़ी सी कम ले लें। और इसे आप अब हम घुलने तक मिक्स कर लेंगे। तो चीनी अच्छे से घुल चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे अरारोट का जो मिक्स हमने तैयार किया था, या फिर Cornflour, कॉर्नस्टार्च, जो भी आप इसे कहते हो। और इसे अब हम एक बारी फिर से मिक्स कर लेंगे डालने से पहले, क्योंकि Cornflour बोल में चिपक के रह जाता है। और ये डालने के बाद में अब हमें पैन में इसे लगातार चलाते हुए पका लेना है और गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। तो बस कम आंच पे हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो इस तरीके से ये गाढ़ा भी हो जाएगा और ये पैन में नीचे चिपकेगा भी नहीं। तो अभी लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अच्छा गाढ़ा हो जाता है। तो बस गैस का फ्लेम करते ऑफ और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। और जब ये रूम टेम्परेचर पे ठंडा हो जाएगा फिर हम ले लेते हैं एक कप aam, और ये अच्छा पका हुआ है, इसकी हम प्यूरी तैयार कर लेंगे। और इसे मैंने एक ब्लेंडर जार में डाल दिया है और इसका पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं पेस्ट हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है। और ये आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है और ठंडा होने के बाद में ये और भी गाढ़ा हो जाता है। तो इस मिक्स को हम डाल देंगे ब्लेंडर जार में। तो ये ठंडा हो जाना चाहिए, नहीं तो मिक्सी चलाना बहुत ही रिस्की हो जाता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश मलाई, या फिर आप अमूल की जो फ्रेश क्रीम आती है वो भी डाल सकते हैं। और बस ढक्कन लगा करके वापस से हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। और ये गाढ़ा सा हमारा ice cream का बेस तैयार हो गया है। तो इसे अब मैं एक एयरटाइट डब्बे में डाल करके फ्रीज़र में रखूँगी।
तो इसे अच्छे से ढक्कन लगा करके हमें तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देना है और ये तीन से चार घंटे में जम जाता है। तो ये आप देखिए चार घंटे हो चुके हैं। तो इसे हम चाकू से कट कर लेंगे और मिक्सी जार में निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप है, सीक्रेट ऑफ दिस रेसिपी है ये। तो इस तरीके से जब हम सेकंड टाइम इसे मिक्सी में ब्लेंड करेंगे तो आप यकीन मानिए इसमें जो भी आइस क्रिस्टल या बर्फ़ जमी होगी तो वो अच्छे से पिस जाएगी और उसकी वजह से हमारी जो आइसक्रीम है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। तो इसीलिए आपको सेकंड टाइम ज़रूर से इसे ब्लेंड कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं ये पूरी मैंने इसमें डाल दी है ब्लेंडर जार में और इसे हम वापस से एक बारी चलाएंगे। तो कुछ सेकंड चलाने के बाद में ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है और ये बहुत ही एयरी हो जाती है। तो ये आप देख सकते हैं इतना स्मूथ सा और क्रीमी सा टेक्सचर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे सेकेंड टाइम फ्रीज़र में रख करके जमाएंगे और उसके बाद में ठंडा ठंडा चिल्ड इसे सर्व करेंगे। तो इसे मैंने डाल दिया है एयर टाइट डब्बे में और इस टाइम जब आप इसे डाल रहे हो उसके बाद में आपको इसे कवर कर लेना है ताकि अब इस पर कोई भी आइस क्रिस्टल या बर्फ़ इसके ऊपर ना जमे और इस वजह से हमारी जो आइसक्रीम है वो सॉफ्ट बनेगी एकदम बाज़ार वाली। तो इसके ऊपर मैंने कवर कर दिया है प्लास्टिक शीट से या फिर फॉइल पेपर या क्लिंग रैप लगा करके हम इसे अच्छे से कवर कर सकते हैं और अच्छे से ढक्कन लगा करके अब हम इसे फ्रीज़र में जमने के लिए रख देंगे सात से आठ घंटे या ओवरनाइट आप इसे रख दें। तो ये देखिए आठ घंटे के बाद में ये हमारी आइसक्रीम तैयार हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं ये देखने में ही बहुत सॉफ्ट और ज़बरदस्त लग रही है। तो मैं अभी एक स्कूप आपको निकाल करके दिखा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कितनी एरी बनी है, कितने अच्छे इसमें नेट्स फॉर्म हो रहे हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट और लाइट बनती है। तो उम्मीद है आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। थोड़ी सी भी अगर हेल्पफुल और अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आज की आपको रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद में हमारे फेसबुक पेज पे या फिर हमारे इंस्टाग्राम पे आप अपने ज़बरदस्त मैंगो आइसक्रीम की पिक्स हमारे साथ में शेयर कर सकते हैं। नीचे मैं लिंक दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन में। Thank you for watching, stay connected.